पती चार बच्चों का गला कार्टने वाली महिला प्रेमी को उम्रकैट प्रेमी को साथ लेकर मारने का बनाया था प्लान अलबर शहर शिवाजी पार्क में 6 साल पहले वे खौफनाक हत्याकार्ण में मंगलबार को फैसला आ गया है इस मामले में कोट ने महिला और उसके प्रेमी को उम्रकैट की सजा सुनाई इससे पहले सोमवार को इन पर आरोप साबित हो गये थे लेकिन सजा पर कोट ने फैसला सुरक्षित रखा था दर असल दो अक्टूबर 2017 को महिला आरोपी संतोष और संधिया शर्मा ने अपने प्रेमी हनुमान के साथ मिलकर अपने पती तीन बेटे और भतीजी की हत्या करवा दी थी इस सत्याकान में हनुमान ने अपने दो साथी कपिर और दीपक के साथ मिलकर संतोष के सामने ही सभी के गले कार दिये थे वकील ने बताया कि हनुमान और संतोष को आजीवन कारवास हुई है हमारे द्वारा फासी की सजा की दलील रखी गई थी क्योंकि ये रियरिस्ट केस में आता है हम कोट की फैसले का सम्मान करते हैं हम हाई कोट में अपील करेंगे और आरोपियों को सक्त सजा दिलाई जाएगी इस मुगत्मी के अंदर अलवर पूलिस टीम एफसल टीम के द्वारा अथक प्रियासों से मुल्जमों को बहंतर कटिक के अंदर रिकावर किया और पूरी गढ़ना का खुलासा किया अलवर पूश टीम के द्वारा शरीमान S.P. साँब राहुल पळकाजी शरीमान I.G. साथ देमन तिले साथ के द्वारा उनकी लित्रत्यों में गटिटीम के द्वारा ये खुलासा हुआ था आज उस मुगदमे के अंदर आरोपियों को मुल्जिमों को आज जीवन कारवास की सिदा श्रीमान नियाले एडिजिनर मर्दों के तुवारा सुनाए गई है चुंकि जिस तरह से मैनत की गई है उस मैनत के नुरूप इस फैसले को हम सुखा नहीं करते हैं इस पैसले के लिए हम उच नियाले और विदी कप्रिया अपनाई जाएगी और इसके अंदर मुल्जिमों को वाची की सिदा हो यह हम चाहते है इसके लिए पुलिस इसके अंदर अगरे कारवाई की जाएगी और दोनों अभ्युक्तों को आजीवन कारवार्स के डंडित किया रहे हैं अन्वान उच चैप को 302 में अजीवन कारवार्स 10,000 रुपे जर्वाना धारा 460 आईपीची के तहट पर दस वर्ष का पड़ोर कारवार्स 20,000 रुपे जर्वाना 201 आईपीची के तहट 4 साल की सजा 10,000 रुपे जर्वाना इसी तरह से संध्या और संकोष को धारा 302 सबटे धारा 120 वी आईपीची के तहद आजीवन धारावास में 10 अजार रुपे गडड़ धारा 407 सबटे धारा 120 के तहद में 10 वर्ष का कथवर कारावास 20,000 रुपे अर्ड़ गड़ड़ 201 में ठाथ साल का तोटल कितनी सजाए इसा जारा तोटल आजीवन कारावास में यह सभी सजाएं साथ साथ चली जुर्माना कितना इसा तोटल जुर्माना लगवाग पचाशा पाता बाद अज्या और आजी झाल झाल